Hi guys, welcome back to the Daily dozze box. आज आपके दो ऐसे कमेंट्स का जवाब देने वाला हूं जो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। आप में से हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे लोग हों जिनके मन में ये सवाल चल रहा हो। तो दो कमेंट ऐसे आए हैं हमारे पास जो मुझे लगा, पर्सनली लगा कि मुझे आप लोगों को बताना चाहिए। हो सकता है कि अगर हम उनको सोल्यूशन बताएंगे तो आप भी उसी के शिकार हों, तो आपको भी सोल्यूशन मिल जाएगा। तो कमेंट लेने से पहले कमेंट वालों के नाम बता दूंगा, कमेंट दिखा भी दूंगा आपको, नाम साथ में रहेगा, ठीक है। तो पहला कमेंट है कल्पना ब्लॉग डबल एट, सर मेरा फर्स्ट लिस्ट में सिलेक्शन हो गया है, स्क्रीन पर दिख रहा होगा, और मैंने सिलेक्शन फॉर्म भी भर दिया है, पर सिलेक्शन फॉर्म में मेरे पापा का नाम जो है मिथिलेश कुमार है और आधार कार्ड में मिथिलेश कुमार मिश्रा है, क्या मेरा सिलेक्शन रद्द हो जाएगा? सर प्लीज़ रिप्लाई। देखो भाई, रिप्लाई हमने आपका वीडियो के माध्यम से दिया है। वो बच्चे जिनके फॉर्म में सरनेम में मिस्टेक होती है, जो फॉर्म अप्लाई करते हैं, हो सकता है कि फॉर्म भरते समय आ, नाम में एक आधी स्पेलिंग मिस्टेक हो या फिर सरनेम में मिस्टेक हो, मदर के नाम में देवी लगता है, हो सकता है देवी ना लगाया हो, ऐसे बच्चे इस चीज़ को लेकर बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाएं कि उनका admission cancel कर दिया जाएगा। बिल्कुल admission cancel नहीं होगा, एक छोटी सी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा आपको। एक नोटरी, एक हलफनामा, एक एफिडेविट बनवा के देना पड़ेगा। वकील से आप जाइए, टाइप करवा के बनवा के उसको दे दीजिएगा और वहाँ पर वो गलती आपकी एक्सेप्ट हो जाएगी और आपका admission cancel नहीं किया जाए, आपका एडमिशन हो जाएगा। तो कल्पना ब्लॉग डबल एट आपका आंसर आपको मिल चुका है, आपका admission cancel नहीं होगा, टेंशन फ्री रहिए और आप जुलाई में स्कूल ज्वाइन करिएगा, ठीक है। मिठाई ज़रूर भेजिएगा। उसके बाद अगला कमेंट है अजय का, सर class 6 के मार्क्स कैसे पता चलेंगे? देखो भाई, Navodaya Vidyalaya समिति अपने किसी भी एंट्रेंस एग्ज़ाम के मार्क्स ओपन नहीं करती, यानी आपको पता नहीं लगेंगे, सिर्फ आपको ये पता लगेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है अन्यथा नहीं हुआ है। अगर हुआ रहेगा तो आपका नाम होगा, अगर नहीं हुआ रहेगा तो आपका नाम नहीं होगा। लेकिन मार्क्स पता कैसे चलेंगे? देखो, मार्क्स पता करने के लिए हमने ही एक पहल शुरू की थी आज से दो साल पहले, 2022 सेशन में हमने आरटीआई के ज़रिए मार्क्स पता करने की एक कोशिश करी थी, वहाँ पर वो सक्सेस भी हुआ था। और उसके बाद लगभग लगभग अब जो है सभी को Jawahar Navodaya Vidyalaya के मार्क्स पता लग जाते हैं, ठीक है। आरटीआई के ज़रिए आप, छोटी सी एक प्रोसेस है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो हमारी प्लेलिस्ट खोलिए, वहाँ पर जाके ढूंढिए उसको, अपने मार्क्स कैसे देखें, ठीक है। आसानी से आप मार्क्स देख सकते हैं। इसके अलावा और कोई प्रोसीजर नहीं है जिससे आप Jawahar Navodaya Vidyalaya के मार्क्स पता कर पाएँ। सिर्फ एक प्रक्रिया है, वो है राइट टू इंफॉर्मेशन, आरटीआई।
तो आप उससे अपने मार्क्स पता कर सकते हैं, इसके अलावा और कोई चांसेस नहीं है। तो ये दो कमेंट ऐसे थे जो मुझे लगा कि आपको बताने चाहिए, आपके मन में चल रहे होंगे। वीडियो कैसा लगा? अगर आप भी अपना कमेंट अब मेरे किसी वीडियो में देखना चाहते हैं, नाम के साथ उसको एक्सप्लेन करवाना चाहते हैं, तो कोई ऐसा कमेंट करो जो बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद।